केंद्रिया मंत्री निदिन गड़करी से राज्य के उप मुख्या मंत्रे जित पवार और गुखा मंत्री दिलीपल से पाटिल ने उनकी निवास्तान पर जाकर मुलाका थी जिसे अब नई नई चर्चाओ का बाजार गर्प होने लगा है पवार और वलसे पाटिल पुलिस भवन की नई इमारत के उधगाटन आउसर पर मिले थे पवार ने बताया कि उन्होंने गड़करी से राज्य की सड़कों के निर्मान के लिए केंद्रिया सड़क नीधी से बीते वर्ष की तरह ही इस वर्ष भी भरपुर नीधी की मांग की ह उन्होंने कहा कि बिते वर्ष गड़करी ने राज्य की सड़कों के लिए एस आरेफ से करोडों की नीधी दी थी जिससे राज्य भर में सड़कों का निर्मान हुआ इस वर्ष भी उनसे उसी तरह नीधी देने की मांग की है बताते चले कि पुलिस भवन उदगाटन समारोह में गड़करी शामिल नहीं हो पाय थे क्योंकि वे तेलंगाना दोरे पर थे समझा जा रहा है कि इसलिए ही पवार ववल से पाटिल उनसे मुलाकात करने उनके निवास्थान पहुँचे तीनों नेताओं के बीच कारी 45 मिनट तक विविद विशेयों पर चर्चा होने की जान करें कई तरह के कयास भी लगाय जा रहे है राजमी जिस तरह भाचपा और शिवसेना के बीच खुले रूप से विविद विशेयों को लेकर आरो प्रत्यारोप हो रहे है भाचपा द्वारा महाविकास आगारी सरकार पर लगातार हमले किये जा रहे है जर्जा का विशे इन ही मुद्धों के आसपास घूमने के कयास भी लगाय जा रहे है जनाब तकलीफ उठने बैठने की नहीं तकलीफ बवासिर की है बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आईरुवेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार अभियोदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महापुष्प सोसाइटी शताबदीनगर चौक से मनीशनगर रोड नागपूर